सनराइजर्स हैदराबाद और दिल्ली कैपिटल्स के बीच रविवार को खेला गया रोचक मुकाबला सुपर ओवर तक पहुँच गया। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी दिल्ली कैपिटल्स ने पृथ्वी शॉ के अर्धशतकीय पारी की बदौलत चार विकेट पर एक सौ उनसठ रन का स्कोर खड़ा किया। ऐसे में जीत के लिए 160 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के केन विलियमसन के नाबाद इक्यावन गेंद में छाछठ और पहला मैच खेल रहे जगदीश सुचित के छः गेंद में नाबाद पंद्रह रन की पारी खेलकर मैच में बराबरी कर ली। आखिरी ओवर में जीत के लिए हैदराबाद को 16 रन बनाने थे, लेकिन कगिसो रबाडा के खिलाफ विलियमसन और सुजीत की जोड़ी 15 रन बना सकी। ऐसे में ipl 2021 में पहली बार मुकाबला सुपर ओवर में पहुँच गया। दोस्तों, सुपर ओवर में पहले बल्लेबाजी करने उतरी हैदराबाद के लिए मोर्चा संभालने संभालने कप्तान डेविड वार्नर और केन विलियमसन की जोड़ी उतरी। वहीं दिल्ली ने गेंदबाजी का जिम्मा अक्षर पटेल को सौंपा। पहली गेंद पर डेविड वार्नर कोई रन नहीं बना सके। दूसरी गेंद को लॉन्ग ऑन की तरफ वार्नर चूके, लेकिन एक रन बना लिया। तीसरी गेंद पर अक्षर के सामने केन विलियमसन थे, उन्होंने एक गेंद को पुल करके डीप मिड विकेट की दिशा में चौका जड़ दिया। चौथी गेंद पर विलियमसन गच्चा खा गए, उछाल भरी गेंद मिडिल स्टंप पर ठप्पा खाकर बाहर की ओर गई। पांचवीं गेंद पर विलियमसन की रिवर्स स्वीप मारने की कोशिश नाकाम रही, लेकिन दोनों बल्लेबाजों ने भागकर एक रन लिए और कोशिश को पूरा किया। इसके बाद आखिरी गेंद को एक्स्ट्रा शॉट कवर की दिशा में वार्नर ने खेला और भागकर दो रन लिए, लेकिन अंपायर ने एक रन को साठ रन माना और हैदराबाद की टीम छः रन में सात रन बना सकी, छः गेंद में सात रन बना सकी। दिल्ली ने चुपके से चुरा ली जीत। हैदराबाद ने गेंदबाजी की जिम्मेदारी राशिद खान को दी। दिल्ली के लिए बल्लेबाजी करने शिखर धवन और ऋषभ पंत की जोड़ी आई। पहली गेंद पर राशिद ने गुगली का प्रयास किया, मिडिल स्टंप पर डाली शॉर्ट लेंथ गेंद को पुल किया और डीप स्क्वायर लेग की दिशा में गई, वहां एक रन ले लिया। दूसरी गेंद पर राशिद धवन को शॉर्ट लेंथ पर चकमा देने का प्रयास में सफल रहे, लेग स्टंप के बाहर पैड पर जाकर लगी गेंद, दोनों बल्लेबाजों ने भागकर एक रन पूरा किया। तीसरी गेंद पर राशिद खान चूक गए और शिखर ने पहले ही स्टंप भाफ लिया और रिवर्स स्वीप करके गेंद को डीप स्क्वायर लेग की ओर चौका भेज दिया। आखिरी तीन गेंदों में जीत के लिए दो रन बनाने थे और इन्हीं दो रनों की दरकरार थी दरकार थी। ऐसे में चौथी गेंद पर पंत गच्चा खा गए और कोई भी रन नहीं बना सके। पांचवी गेंद को पंत ने स्वीप स्वीप करने की कोशिश की लेकिन चूक गए, गेंद उनके पैड पर लगी लेकिन तब तक गेंद फील्डर तक पहुँच चुकी थी। दोनों बल्लेबाजों ने भागकर रन पूरा किया। हैदराबाद ने एल डब्ल्यू के लिए रिव्यू लिया लेकिन एल बी डब्ल्यू के लिए रिव्यू लिया लेकिन वो खाली रहा। आखिरी गेंद पर जीत के लिए एक रन की दरकार थी और धवन ने स्वीप की अपील की। गेंद बल्लेबाजी बल्ले पर नहीं लगी, लेकिन दोनों बल्लेबाज रन लेने में कामयाब रहे। लेग बाई के ज़रिए दिल्ली ने अपने नाम ये मैच कर लिया। हालांकि रन आउट के लिए तीसरे अंपायर के पास फील्ड अंपायर गए थे, लेकिन उनके नकारते ही जीत दिल्ली के खाते में दर्ज हो गई। दिल्ली की ये पांच मैच में चौथी जीत थी। वो इस जीत के साथ सीएसके के बाद दूसरे पायदान पर पहुंच गई है। वहीं हैदराबाद की टीम सातवें पायदान पर पहुंच गई। दोस्तों, ये था कल के आईपीएल के मैच का खो देखा हाल, जो दिल्ली और हैदराबाद के बीच में खेला गया। आशा करता हूँ हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।